तो हे गाईस आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं OnePlus 10 सीरीज के upcoming smartphone के बारे में जो की रहने वाले है OnePlus 10T smartphone अलड़ी आपने OnePlus 10R देखा है OnePlus 10 Pro देखा है लेकिन अब OnePlus 10T Indian Market के अंदर OnePlus बहुत ही जल्ल दौंच कर रही है यानि 3rd August को आपको इंडिया के अंदर देखने को मिल जाएगा और ये चीज ऑफिसेल OnePlus ने confirm कर दी है और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले है इस phone के launch से पहले सारी स्पिकिसंस के बारे में और इस phone की pricing भी confirm हो चुकी है launch से पहले जो की आपको official देखने को मिलने वाली है launch के बाद तो वो सभी कुछ जानने वाले है और क्या ये इस price के ओपर IQ9T smartphone जो की आपको इसी के competition में देखने को मन रहा है उसको beat कर पाएगा वो सब कुछ जानेगे उसके लिए वीडियो को सुरु से लेके लास तक देख लेना है गाईस मैं हूँ से हो और आप देखरो टेक हल पर से हो YouTube चैनल वीडियो को स्ब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हो चलिए वीडियो को स्ब्सक्राइब करते हैं सबसे पहले अगर बात करें OnePlus 10T smartphone के बारे में अब बिसिकली ये जो स्मार्टफोन है ना OnePlus इसे लाँच कर रही है OnePlus 10R और OnePlus 10 Pro के गैप को फिल करने के लिए मतलब OnePlus 10R की बात करें तो ये आपको 40,000 के करीब देखने को मिलता है अगर OnePlus 10 Pro की बात करें तो आपको लगबग 67,000 से 70,000 के करीब देखने को मिलता है अब इसके 20 का जो प्राइस गैप बच रहा था ना वहाँ पर इसे स्मार्टफोन को लाँच करने वाली है OnePlus और एक बहुत ही कमाल का उप्शन हो सकता है OnePlus के तरब से शबसे फिले इस फोन की बिल्ट क्वalty में लुक और डिजाइन की बात करें तो इस फोन ग्लास बिल्ट के साथ मिलेगा दो कलर उप्शन इसन को मिलेंगी माट प्रेशन के साथ मे गायुई बलैक और ग्रीन कलर उप्शन मिलते है अब अगर आप इन फोन्स को देखो नो तो काफी हद तक फैमिलियर लगेंगे आपको OnePlus 10 Pro से जी हां गाइस यहां पर आपको बस Hazelblad के ब्राइडिंग नहीं मिलेगी Hazelblad के ट्यूनिंग के साथ ही फोन नहीं आने वाले है बस यहां पर आपको plain camera module देखने को मिलेगा बाकी built वही OnePlus 10 Pro वाला ही रहने वाले है glass build देखने को मिलेगा metal frame देखने को मिलेगा overall अच्छे खासे look के साथ में फोन आने वाले है बाकी गाइस अगर बात करें फोन की display को देकर center में punch hole cutout देखने को मिलेगा look wise काफी अच्छा लगता है आपको screen to body ratio भी काफी अच्छी मिलेगी visors और chin बहुत ही कम होने वाले display size की बात करें तो बड़ी size screen देखने को मिल जाएगी 6.7 inch की full HD plus resolution के साथ E4 AMOLED पैनल रहने वाले है और गैस यहां पर आपको adaptive sync refresh rate वाले display देखने को मिलेगी 120Hz high refresh rate के साथ में मतलब variable refresh rate support देखने को मिलेगा इसके नमागे यह जो display रहने वाली है यहां पर आपको gorilla glass 5 की protection देखने को मिलेगी under display fingerprint sensor देखने को मिलेगा 1300 nits तक की peak brightness देखने को मिलेगी तो overall जो display की quality है या फिर display में जो brightness है या फिर जो experience आपको मिलेगा अब वो अच्छा देखने को मिल जाएगा पाकी performance की बात कले तो इस phone के साथ में Android की दुनिया का अभी का सबसे powerful chipset देखने को मिलेगा Snapdragon 8 Plus Gen 1 अब आप सभी को पताई कि यह जो chipset है TSMC के 4NM fabrication के साथ में आता है और यहाँ पर आपको thermal throttling issue, heating issue जो Snapdragon 8 Gen 1 के साथ देखने को मिल रही थी वो चीज रिमूब देखने को मिलेगी DDR 5 RAM UFS 3.1 इस phone के साथ मिलेगा तो यहाँ पर आपका read and write speed भी कमाल का रहने वाले performance wise यह phone कमाल का हो जाएगा highest settings पर सारी game प्ले कर पाऊगे अंड्रोइड टल्प देखने को मिलेगा, oxygen wise टल्प देखने को मिलेगा और बहुत ही जल oxygen wise 13 भी इंडिया के अंदर rollout होने वाले है तो इस spoon के साथ वो भी देखने को मिल सकता है launch के बाद लेकिन software experience आपका कमाल रहने वाले है, clean रहने वाले है और बहुत सारे लोग मुझे पता है brand value के वैसे इस price के उपर इस phone को भाई करने वाले है वो बात में चानेंगे, लेकिन अगर बात कर एक camera को लेकर तो back में camera मुझे उतना अच्छा नहीं लगा अब देखी launch के बाद कैसी post processing OnePlus करती है because triple camera lens देखने को मिलता है आइकून 9D के साथ में जो की बहुत ही कमाल का sensor हो जाता है बड़ा sensor है यहाँ पर जो दूसरा lens है वो 8 megapixel का ultra wide lens है 2 का macro देखने को मिलते है अब इस price के उपर यह 2 megapixel का macro lens अगर OnePlus देती है ना बहुत ही बगवास चीज़ होगी 16 की selfie नहीं बलकि 32 megapixel का selfie जो पर देखने को मिल सकता है तो guys अगर overall camera sensor को देखे तो यहाँ पर जो sensor है ना वो काफी कम price के उपर आपको already OnePlus ही दे रही है अब इस price के उपर अगर यह sensor मिलता है तो बहुत दुखता है बात होगी बैटरी यह और charging के बात करें तो इस phone के साथ में आपको 4800 mAh की बैटरी मिलती है तो battery capacity wise इस price क्रूप और सबसे कमाल का smartphone होगा और यहाँ पर आपको बहुत ही कमाल का charging मिलेगा 150 watt का जो कि आपको phone को बहुत ही जल याँ आपको कहने कहीं 15-18 मिनट के अंदर full charge करके phone दे देने माल है overall यहाँ पर जो phone का main highlighting point होगा वो होगा इस phone का performance, display और battery charging इसके लमागाईज अगर बात करें तो dual studio speaker support देखनी को मिल जाएगा NFC देखनी को मिल जाएगा, dual card slot देखनी को मिलेगा और यही रहने वाले हैं कुछ complete specifications OnePlus 10T smartphone के साथ में pricing की बात गए तो launch दे पहले pricing leak हो गई और यही pricing official pricing देखनी को मिल सकती है जहाँ पर 8GB RAM 128GB storage option के साथ में यह smartphone 49,999 रुपीज में देखनी को मिल सकता है leaks के according और यह official pricing हो सकती है जहाँ पर आपको 1500 डूपीस का starting में offer मिलेगा जिसके बाद में यह smartphone 50,000 यह नि 50,000 के नीची आपको देखनी को मिल जाएगा तो कैसे लेना best होगा तो guys यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा अगर आपको OnePlus की branding ही matter नहीं करती तो definitely इस price के उपर आपको एक दिन पहले ही iPhone 9D देखनी को मिलेगा यह नि 2nd August को और वो जो smartphone है बहुत ही कमाल का है चाहे अगर बात करें in terms of display, in terms of camera या फिर अगर बात करें performance को लेकर इन सभी चीज़ों के मामले में आप वो आगया निकलेगा